जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे BSF head constable radio operator और रेडियो मैकेनिक, जो कि उसका रिजल्ट आपका फाइनल डिक्लेयर हो चुका है और जिनका सिलेक्शन हो चुका है वो अपना ज्वाइनिंग का इंतजार कर रहे हैं। अब जब आप इसके ऊपर ज्वाइनिंग कर लेंगे बीएसएफ के अंदर, चाहे आप हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर के पद पे कर रहे हैं, चाहे रेडियो मैकेनिक के पद पे कर रहे हैं, ज्वाइन होने के बाद में जिस दिन आप ज्वाइन हो जाएंगे उसी दिन से आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाती है। तो आपकी जो फर्स्ट सैलरी बनती है वो कितनी बनती है, जैसे आप ट्रेनिंग स्टार्ट होती है नहीं होती है, या फिर जैसे आप ट्रेनिंग में रहेंगे तो आपको कौन कौन से अलाउंस मिलते हैं, कितनी आपको सैलरी मिलती है, आफ्टर ट्रेनिंग आपको कितनी सैलरी मिलेगी, कौन कौन सी कटौतियां आपकी सैलरी से होती है, इसके अलावा पेंशन के लिए क्या रूल आपका रहने वाला है, कौन कौन से अलाउंस आपको नहीं मिलेंगे स्टार्टिंग में, बाद में आपको कौन कौन से अलाउंस मिलेंगे, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी कि आप 2024 में जब ज्वाइन करेंगे तो आपकी ग्रोस सैलरी और आपके कैश इन हैंड कितनी सैलरी बनने वाली है। चैनल पे पहली बार आए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करते एक लाइक जरूर कर लेना। तो दोस्तों बीएसएफ हेड कांस्टेबल जो रेडियो ऑपरेटर और रेडियो मैकेनिक की जो पोस्ट है, इसका सैलरी का मैंने लगभग एक साल पहले भी वीडियो बनाया था, लेकिन उसके बाद जैसे डीए वगैरह में बढ़ोतरी हो गई है तो एक दो कमेंट मेरे पास आया कि sir BSF head constable radio operator radio mechanic की सैलरी के बारे में एक वीडियो बना दीजिए। तो मैं चलो इसके ऊपर एक टॉपिक पे वीडियो बना देते हैं, आपको डिटेल में पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें, जैसे आप हेड कांस्टेबल रैंक से भर्ती हो रहे हैं तो हेड कांस्टेबल से जैसे आपकी भर्ती हो रही है तो आपने जब नोटिफिकेशन देखा होगा तो आपकी जो सैलरी थी 25,500 से लेकर इक्यासी हजार एक सौ से कुछ दिखाया होगा, लेकिन जो 25,500 है ये आपकी होगी बेसिक पे। तो बेसिक पे जो जैसे कांस्टेबल की इक्कीस हजार सात सौ होती है, हेड कांस्टेबल की जो बेसिक पे होती है वो 25,500 से स्टार्ट होती है। अभी आपको जो अलाउंस मिलते हैं, जो परसेंटेज होती है, वो आपकी जो बेसिक पे है 25,500 इसी के ऊपर लागू होगी। तो स्टार्टिंग में हम बात करें जो सबसे जो मेन आपका जो सैलरी बढ़ोतरी होती है, जो आपको परसेंटेज मिलता है, जो सैलरी के ऊपर डीए मिलता है, तो वर्तमान में अगर हम डीए दर की बात करें तो 46% अभी वर्तमान में जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी है, चाहे वो सिविल में है चाहे वो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स में है, 46% डीए मिल रहा है इनको, जिसको महंगाई भत्ता बोला जाता है। अब 25,500 पे आपको 46% महंगाई भत्ता मिल जाता है, तो फिर इसके ऊपर आपकी जो सैलरी का जो 25,500 का 46% बन जाता है 11,730 रुपए। तो आपकी बेसिक पे और डीए दोनों को जोड़ने के बाद में जो आपकी सैलरी हो जाती है 37,230 रुपए आपकी सैलरी बन जाती है। अब इसके बाद में आपको मिलता है पहला allowance HRA, house rent allowance. House rent allowance क्या होता है, तीन कैटेगरी में डिवाइड होता है, X category, Y category, Z category. X category में जिसका घर पड़ता है 27%, वाई कैटेगरी वालों को 18%, जेड कैटेगरी वालों को 9%। तो अगर हम मान के चलते हैं 9% स्टार्टिंग में जोड़ लेते हैं, आपको 9% मिलेगा, तो आपका जो पच्चीस हजार पांच सौ का जो 9% बन जाता है लगभग तेईस सौ रुपए के समथिंग बन जाता है, यानी कि बाईस सौ पचानवे रुपए आपका 9% हाउस रेंट अलाउंस मिल जाता है।
तो आपका बेसिक पे डीए और एचआरए दोनों को जोड़ के आपकी उनतालीस हजार पांच सौ पच्चीस रुपए आपकी सैलरी बन जाती है। अब इसके बाद आता है आपका क्या, आपको मिलता है राशन मनी। जैसे कि आप खाना वाना खाते हैं, खाने का जो पैसा होता है वो आपकी सैलरी के साथ में ऐड होता है। जैसे आप आर्मी, नेवी, एयरफोर्स वगैरह में भर्ती होते हैं तो खाना आपको फ्री होता है गवर्नमेंट के द्वारा, लेकिन सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स के अंदर क्या होता है कि सैलरी के अंदर आपको एक राशन मनी के रूप में एक अमाउंट आता है, वो अमाउंट आपको निकाल के वहां पे जैसे आप भर्ती होंगे तो वहां पे किसी भी सेंटर में नहीं तो मैस चलती है, वहां पे एक हेड कांस्टेबल को इंचार्ज बनाया जाता है, जीडी का हेड कांस्टेबल रहता है, वो पूरी मैस का मतलब रख रखाव रखना, उसका पूरा खर्चा पानी हिसाब किताब रखता है। तो जब आपका महीना कंप्लीट होगा उस महीने में आपने कितने दिन खाना खाया वो पैसा फिर आप अपनी जेब से दे देते हैं। कहीं कहीं पे जैसे बॉर्डर एरिया के अंदर क्या होता है कि जैसे डेली शॉपिंग नहीं होती है तो वहां पे जैसे स्टॉक राशन भी चला जाता है तो वहां पे फिर आपको वो राशन मनी नहीं मिलती है। लेकिन अगर राशन मनी आपको स्टार्टिंग ट्रेनिंग वगैरह में मिलती है तो या पीस एरिया में रहते हैं या फिर कहीं ऐसी जगह पोस्टिंग है जहाँ आप फैमिली भी रखे तो उस पैसे को आप पर्सनल यूज कर सकते हैं। अगर आप कैंप में खाना खाएंगे तो फिर आपको पैसा देना पड़ता है। तो वर्तमान में जो आपकी राशन मनी की जो रेट है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक सौ सत्ताईस रुपये नवासी पैसे पर डे की आपकी मैस कटिंग लगती है। तो एक सौ सत्ताईस रुपये नवासी पैसे का तीस से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो अड़तीस सौ सैंतीस रुपये आपका राशन मनी हो जाती है। फिर आपका बेसिक पे D A H R ration money जोड़ने के बाद में आपकी सैलरी तैंतालीस हजार तीन सौ बासठ रुपए हो जाती है। इसके बाद में फिर आपका जैसे छोटा मोटा आप इसमें अंदर अमाउंट अगर डालेंगे, जैसे आपका ये बन जाता है, क्या बोलते हैं इसको, आपका रम अलाउंस हो गया, सॉफ्ट टॉयलेट अलाउंस हो गया, ये सभी चीजें जोड़ने के बाद में लगभग लगभग ये मान के चलो कि आपकी तैंतालीस हजार पांच सौ या चौवालीस हजार रुपए के समथिंग आपकी सैलरी, ग्रोस सैलरी आपकी बन जाती है। तो हम मान लेते हैं साढ़े चौवालीस हजार रुपए के आसपास आपकी सैलरी बन गई। अभी इसके बाद में फिर क्या हो जाएगा, आपकी कटौती होती है। अभी जो कटौती आपकी होंगी, कटौती आपकी सबसे मेन जो होती है, सबसे ज्यादा कटौती होती है आपका एनपीएस से के लिए होती है, जो आपकी बेसिक पे और डीए का दस परसेंट आपका काटा जाता है। मान के चलो आपका पच्चीस हजार पांच सौ बेसिक पे था और आपका ग्यारह हजार सात सौ तीस आपका डीए था, दोनों जोड़ने के बाद सैंतीस हजार दो सौ तीस रुपये आपका बना था। तो इन दोनों को जोड़ने के बाद में फिर आपकी जो कटौती हो जाएगी तीन हजार सात सौ तेईस रुपए मतलब आगा के सैलरी से कट जाते हैं। तो एनपीएस का रूल ये होता है कि जो पेंशन सिस्टम होता है, ओल्ड पेंशन सिस्टम में रूल नहीं होता, नया पेंशन सिस्टम जो गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया उसके अंदर दस परसेंट आपके अकाउंट से कटौती होती है, दस परसेंट गवर्नमेंट का होती है और चार परसेंट एक्स्ट्रा उसके अंदर गवर्नमेंट की तरफ से आपको एक उसी प्रकार से मान लो टोटल मतलब गवर्नमेंट का चौदह परसेंट कंट्रीब्यूशन आपका हो जाता है, तो दस दस बीस और चार चौबीस परसेंट कटता है, लेकिन आपकी सैलरी से दस ही परसेंट कटता है। तो सैंतीस सौ तेईस रुपये आपकी सैलरी से कट जाएगा, तो इसमें से आप कम कर देंगे तो लगभग आपका साढ़े चालीस हजार रुपए के आसपास आपका बच जाएगा। अभी साढ़े चालीस हजार में से फिर आपका हमारे ट्रेनिंग के दौरान आप रहते हैं तो आप राशन में नहीं देनी पड़ेगी आपको, खाना तो खाएंगे मैस के अंदर ही खाएंगे। बाद में तो जैसे आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो आपकी बढ़िया जगह पोस्टिंग आ जाएगा, फैमिली साथ रखते हैं तो आप अपने क्वार्टर पे खाना खा सकते हैं, लेकिन ड्यूरिंग ट्रेनिंग तो आप फैमिली रख नहीं पाएंगे तो आपको कैंप में खाना खाना पड़ेगा। तो आप राशन मनी भी अगर दे देते हैं तो अड़तीस सौ सैंतीस आपकी वो भी निकाल लेंगे, तो लगभग लगभग आपका ये मान के चलो कि छत्तीस से सैंतीस हजार रुपये आपके बच जाते हैं। फिर काट पीट के जैसे फिर आपका पाँच सात सौ रुपये को रिस्क फंड वगैरह का जो बीएसएफ का खुद का फंड होता है, सभी फोर्सेज का अपना अपना फंड होता है, तो लगभग लगभग पैंतीस से छत्तीस हजार रुपये के समथिंग आपकी स्टार्टिंग सैलरी बन जाती है। इसके अंदर कोई आपको जैसे टीपीटी, टीए, इसके अलावा आपका रिस्क अलाउंस वगैरह मैंने नहीं जोड़ा है, क्योंकि ये जो अलाउंस वगैरह होते हैं आपको ट्रेनिंग के बाद में ही लागू होते हैं मैक्सिमम। तो अगर ये मिल जाएंगे तो उसको बढ़ा सकते हैं आप, लेकिन मैं इनको सब किसी को अलाउंस को नहीं लिया। जो एक्स्ट्रा अलाउंस जो होते हैं आपको टीए मिलता है, टीपीटी मिलती है, या फिर आपका रिस्क अलाउंस मिलता है, वो सभी नहीं जोड़े हैं। तो इनके बिना आपकी लगभग पैंतीस से छत्तीस हजार रुपये सैलरी आपकी स्टार्टिंग हो जाती है बिना अलाउंस के। अभी जैसे आप ट्रेनिंग कंप्लीट वगैरह कर लेते हैं, किसी भी जगह पे जाते हैं तो वहां पे उस इलाके के अंदर कौन सा जगह आपकी पोस्टिंग हो, जैसे आपकी हार्ड एरिया में पोस्टिंग है, सॉफ्ट एरिया में पोस्टिंग है, पीसफुल एरिया है, उस प्रकार से उस क्षेत्र के अंदर कौन से अलाउंस होते हैं उसके हिसाब से फिर आपकी सैलरी बनती है। मान लो आपकी छत्तीसगढ़ में है, जे एंड के में है, यहाँ पे सत्रह हजार तीन सौ रिस्क अलाउंस है, तो आप इसके अंदर जोड़ लेंगे तो आपकी पचपन हजार रुपए के आसपास सैलरी बन जाती है। कहीं पे जैसे आप दिल्ली के अंदर है तो फिर आपका एच आर ए भी कहीं पे सत्ताईस परसेंट मिल जाता है। जैसे आप बाहर फैमिली रखे तो एच आर ए भी आपका बढ़ जाएगा, फिर टी पी टी मिल जाती है। तो वो जो अलाउंस होते हैं वो आपके हर क्षेत्र वाइज डिपेंड करते हैं, सभी क्षेत्र के अंदर सेम अलाउंस नहीं होते हैं। बाकी जैसे आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे तो फिर आपकी पोस्टिंग पहले पे डिपेंड करता है। लेकिन आपके जो मैंने सैलरी बताई है इससे तो आप ये मान के दस हजार तो मिनिमम आठ से दस हजार तो बढ़ना ही बढ़ना है जो मैंने सैलरी बताई। तो लगभग ट्रेनिंग कंप्लीट करते करते फिर आपका एक डीए भी लग जाएगा, साल भर आपकी हो जाएगी। जैसे आप बेसिक ट्रेनिंग करेंगे फिर उसके बाद आपको टेक्निकल ट्रेनिंग करनी है तो साल भर में फिर आपका एक इंक्रीमेंट भी लग जाएगा, तो आपका बेसिक पे भी बढ़ जाएगा। तो ऐसे करके जैसे आप ट्रेनिंग कंप्लीट करते हैं मिनिमम लगभग पचास हजार रुपए के आसपास आपकी सैलरी लगभग बन जाती है जैसे आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं। तो स्टार्टिंग सैलरी भी आपकी बढ़िया सैलरी है। तो जहां तक मेरा विचार है सैलरी के संबंध में आपका जो डाउट होगा क्लियर हो गया होगा, क्योंकि आपको मैंने विदाउट अलाउंस भी और विद अलाउंस भी दोनों प्रकार की सैलरी आपको समझा दी है। क्योंकि अलाउंस जो होते हैं वो डिपेंड करता है आपके पोस्टिंग पहले से, वो फिक्स नहीं होता है कि आपको इतना ही मिलेगा। वो सभी आप जितने भर्ती हो रहे हैं, किसी की कहाँ पोस्टिंग है, किसी की कहाँ पोस्टिंग है, उसके हिसाब से आपको अलाउंसेज वगैरह मिलते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस यही जानकारी थी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना और चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर करना। जय हिंद।